आउरल के फिर हिक वारी उस परमात्मा परमपिता नू पहला याद करांगे अपने जिन्दगी विच इस कड़ी नू एहमित रखते हुए कि एक ड़ी असी संगम युग विच पहुंच के या असी अकाल पुरक नू जान चुके या असी अपने आप नू आत्मा पैचान चुके है ते असी गोबिंद मिलन मना रहे हैं राज्यो कर रहे हैं मतलब की मैं आत्मा अकाल पुरक नू मिल रहे हैं ते उस ती याद विच उस ती सिम्रन विच असी अपनी जिन्दगी नू ठीक कर रहे हैं ते इस ख्याल नू लेके असी चल रहे हैं, ते छेवी पौड़ी जब जी सहब पहुंच चुके हैं, ते ते तीरत नावा, जेतिस पावा, विन पाने की नाय करी, जेती सिर्ट उपाई वेखा, विन कर्मा की मिले लें। वे उस ते याद विछी हो सकती है, किसे नू खुष करना, किसे दिल नू पाना, अकाल पुरग दे नू खुष करना, उस नू पाना, असी ता कर पावांगे, जे असी उसकोल ही शक्ती लवांगे, ते अगे तुरिये फिर, मत विच रतन जवाहर मानेक, जे एक गुर की सिक one word, Guru दी एक गालवी असी सुन लए, Guruji says, our mind is bejeweled and preciously adorned, for thus we have His divine qualities embodied, a reminder to be, to live the Mool Mantra, His qualities. मत विच रतन जवाहर मनेक, मन विच गुरुजी के रहे ने हिक कितना खुब्सूरत टरीके नाल ए शेंतेंस यूजूज किते हांगे, रतन जवाहर मनेक मतलब एक इन्नी कीमती साड़े मन है साड़े मन इन्नी कीमती है जे असी एक गुरु दी गल नो समझे मतलब गुरु दी गल दे परमात्मा दे गुन, परमात्मा दे ग्यान, परमात्मा दे व्याख्या परमात्मा दे विचार इन्नी जबरदस्त रतन है हीरा है रतन जवाहर है जो असी इसनु संभालिये इसनु कदी छड़ना नहीं है जमें सादे को हीरा होई हाथ वच आसी किसे ने सानो एक बड़ा बड़ा हीरा दिते है आसे कीमे उसनु पकड़ के रखांगे ओनु गिरांवांगे उननों कदी किसे नों मतलब की गल्ती नाल देखावांगे पर छुटे ना हतो गुमना हुए असी बहुत त्यान रखांगे ना ते इसे तरह गुरु दी गल, गुरु दी सिख्या, गुरुबानी, अकाल पुरु दी जो असी सुन्नेया मूल, मूल है, हीरा है, एरतन है, इननो पकड़ के रखिए, ते रोज इसनों अपने अंदर मतलब की रिफ्रेश करना है, कि मेरे कुल एहगा, मेरे कुल एहगा, कि मेरे मन दे विच, मत दे विच मैं पालिया है, एक ग्यान, एक गहराई, मैं ही जोती बिंदू आत्मा हूँ, मैं ही उस अकाल पुरु दी बच्ची असी पकड़ के रखिए, इसनों मन वेच असी पकर के रखांगा, फिर गुरा एक दे बुजाए, मतलब एक गहल जा आसी सिख सुनी, आसी सुनागे, सिखांगे, फिर बहुत फल आसी जिन्तगी विच पावांगे, इस तो अगे दिपंगती है, गुरा एक दे बुजाए, स एंडिंग ते ही फिर दुबारा रिपेट किता गया है दो तिन लाइन गुरा एक दे बुझाई मतलब गुरु दी एक गाल जासी बुझ लिया समझ लिया फिर आसी समझांगे कि सब्ड़ा जियां का एक दाता सू मैं विसर न जाई पंजवी पॉड़ी दे एंडिंग ते भी एयो पंगती बोले सने त मतलब गुरु ने इस दो लाइना नो किनी एमियत देती है कि असी कि दो वरी एक था दो पॉड़ी आदे एंडिंग ते क्योंकि एक एक पॉड़ी दी जो लास्ट लाइन हुन दी है वो बहुत गहरा हुन क्योंकि उस दे विच सारी राज हुन दी हर एक बाणी दी पंगती विच अपा पहला उस दी पॉइंट्स होन गे जो गुरु कवर करना चाहुन दे ने उस बाड़ी दे विच या उस पंगती दे विच ते लास्ट लाइन विच ओ नचोड़ दसन गे तरीका दसन गे की करन दा मतलब सारे कुछ जिन्दगी विच जो भी प्रॉबलम में जो भी गॉले जो भी गाला से कर रहे हैं विचार रहे हैं खोज कर रहे हैं उस दा भले की है एक कॉंकार एक परमपिता एक परमात्मा ते इथे भी फेर गुरु याद दिल हारे इक गाल याद रखने गुरा इक दे बुझाई, मतलब इक गाल नू पकड़ के लखनी है, सबना जियां का इक दाता सो में विसरना जाए, सारे आत्माय पामे असी, कृष्टियन, मुसलिम, हिंदु, जो वी तरम वेचा, जेन, बुदिस्त, या फिर थाईयां, रश्या ना, अमेरिका ना, कोई भी देश निवासी हो, चाइनीज हो, ऑस्ट्रेलियन हो, आफ्रिका ना, जो वी, असी फिर भी उस दी आत्मा, असी फिर भी आत्मा, असी सारे फिर भी उस एक तो आए है, उस परमदाम, परमात्मा दे कारतों आए है, क्योंकि कृणानग दीव जी, अकाल पुर अगते होकम अनुसा बोल रहे ने, सबनाजीयां काई कदालता, सो मैं विसर ना जाए, इस वास्ते, इस गाल नू कदी ना सी पुलिये, कि असी सारे उस एक देयां, कदी ना इस गाल नू अपा पुलिये, मतलब की याद रखिये कि मन विच, मत विच, मत विच, मत विच मत दी गाल हो रही, मन व आसी समयच सकने है ज़से बोलने है गुर्मत, मन्मत, श्रीमत, यह तिन मत असी सुन्दे, एक और मत यह परमत, जदो यह असी मत दी गाल करने है, मतलब साड़ा मन जड़ाना हो पांडा है, की वदे विछ पिया है उसनु असी मत कैने है, अप बुद्धी, हिंदी विछ मत आख यह साड़े मन वेचे गुर्मत है, मतलब की गुरुदी गाल पैग गई है, पर जए सी कुछ करांगे तो लोग दे एन्हे मन मत किती है, मन मत किती है, मतलब उन्हे अपनी किती, गुरुदी नहीं किती, बदब जो उन्नु चंगा लगद है, जो गुरु तो खिलाफ हो उसनों सी कांगे मन मत, मन दी मत, क्योंकि ऐस वेले सारी मन दी, मन दी, मन दी अक्चली शुद हैगा, पर उसी मन मत नो ऐथे नेगटिव किया जनना है, क्योंकि मन मत ना मतलब है कि ऐसी उस आत्मक अवस्था तो दूर हो चुके है, आसी अपने आपनों इस सरीर समझ लिया मतलब बोडी कॉंशिस वाला मन है, ते उस बोडी कॉंशिस देना, फिर पांजवी कार, रज रज के होंदेने, ते फिर असी उसनों गुरुदी गाल, गुर्मत या श्रीमत नहीं कह सकते, मन मत या पर्मत, पर्मत मतलब पराया है, किसी पराया तो सुने, सुनी हुई गल, उसनों गुर्मत पर्मत, मतलब शिर और सिर्फ शीमत या गुर्मत नहीं, असी समझागे, गुर्मत मतलब गुरुदी गाल, जो सॉन वाख्या, माना आत्माओं ने जो सॉन वारु सेखाया, ऐते गुर्मत अश्रीमत ही है, बर शीमत एक होफ लेवल, शीमत गुरू दी गाल क्योंकि गुरू जो भी है सरीरक रूप विच कोई किसी नों सी जे गुरू मन लेए तो इस सरीरक रूप दे विच आके उसने भी करम खंड विच कदम रख्या हुए है अधर मतलब उस दी मन दी अवस्था भी गिर चुके है जो भी है अकाल पुरग वर्गा शुद दी ने क्योंकि करम खंड विच आये आउंदी असार साड़ करम दा खाता शुरू हो जन्दे साड़े मन बुद संसकार गिर जन्दी है लॉफ एंट्रोपी मतलब नवी चीज नवी नहीं रेंदी शुद आतमा उस्रह सौ परसण शुद ने है अकाल पुरुक वर्गा ते नहीं है ऐस वासते गुरमत नूँ James जी अकाल पुरुक दे वच्चन नूँ बोलांगि असी शृमत बोलांगि मतलब सब तो श्रे श्रमत जो सौ परसंट सही है उसमें से श्रीमत कांगे गुर्मत वर्ड गुर्बानी अनुसार ठीक है वोही श्रीमत है लेकिन दुन्यावी गल्ला वेच असी कि उस गुरू ने कई है उगुर्मत है एसरनी असी कह सकते है उग किसी श्रीर किसी इनसान ने जे गाल आकी है उस दी गाल है अकाल पुर्ग दी गाल अलग है मुल्ली राही या जबची सहब दे बानी राही आसी उस गाल नो गुर्मुक या गुर्मत या श्रीमत कह सकने है गुर्मुक दी जो आसी गाल किती है पिछले पौडियां वेच उग गुर्मत दी गाल है उन मत विच रतंजवाहर, होना सी अपने मन दे मत जड़िये न इसनू श्रीमत बनानाएं फिर ओकी गहे ओ रतंजवाहर मन दे विच पाया है ते ओ मत श्रेष्ट हो गई है, फिर उसनू कांगे मन विच रतंजवाहर मानिक जे अगर एक गुर की सिख सुनी मतलब गुरू दी एक एते गुर बिना ओंकर रहे अकाल पुरक्ती गाल कर रहे थर्ड परसन है ते क्लियर है कि अकाल पुरक्ती गाले कोई हस्ती दी गाल ने एक सुनी सिख सुनी एक सिख्या सुनी एक गाल नो फड़ ले, यह अपा सिर्फ एक ओंकाद, एक परमात्मा नो असी पेचानांगे, उस ती रूप, उस ती हुंद की है, कि थे वस देने, उस दी रोल की है, अपने आपनो पेचानांगे, मैं कौना, मैं आत्मा, कि थे वस दिया, इं जोती बिंदू बिंदी लगाय है ताकि अपने आपनों ते आप जीनों ही त्यान विच आए कि मैं आत्मा फिर आसे उसनों परम आत्मा समझ पाऊंगे खुदनों पहला आत्मा देखांगे और इस मतलब की मन वेच मनिक एवी हो सकता है कि आत्मा ही जरीद चमकती सितारा है, मनक है इस शरीर ते वेच, हीरा है क्योंकि आत्मा तो बिना शरीर कुछ भी नहीं शरीर, एक खुबसूरत शरीर, जिस दे अखा दे नूर हैगा कान दे सुनन दे शक्ति हैगा नाकन सुंगन दे शक्ति हैगा जीब नू रस टेस्ट करन दी शक्ति हैगा बोल सक दिये, दिल दड़क रहा है सारी एक खुबसूरत हुकम वेच चल रही शरीर एक ताँ खुबसूरत हैं क्योंकि अंदर मनिक जग रही है मन विच, मन, मत, बुद्ध, ए सारा मतलब ही मैं आत्मा खुदी एक मनिका ते उस दी ते आत्मा दी मन वेच चे सिख्या अकाल पुरती शरीमत आ गई ते वो डबल पावफुल हो ज़ंदी जोड़े गाला सी आत्मा दी किती है कि आत्मा दी टू साइज अज़ दू कोईने वो जड़े लाइफ वोस एनरजी है आत्मा दी अपनी शक्ती वो ही मनिक वो ही रतन जवाहर है वो ही प्यूर एनरजी पर दूजी साइड ज़़े है साड़ी मन, मत, बुद्ध है ए साड़ी संसकार है एस वेले गिर चुके एसनों जैसे गुरू दे सिख्या नाल एस तरह प्यूर बनावांगे फिर दोनों साइड आफ दे कौईन एकदम खुबसूरत हीरा बन जाएगा फिर आपा इस सरीर विच आउन दा लाब ते इस सरीर विच आउन दा मकसद कम्पलीट कर पावांगे ते इस वास्ते हमेशा अपने आत्मा नो ही समझने के हीरा है क्योंकि आत्मा ए मनिक रत्तर निकल जाए इस सरीर तो ते फिर एक खुबसूरत सरीर की है मुर्दा लाश मुर्दा लाश नो असी देखिये ते सिर्फ बे जानने हैगा थोड़ा चेर बाद बोवा होंदी है सर जन्द है काला हो जन्द है दिखन जोग भी नहीं हो जन्द है कोई नेडे नहीं आना चाहेगा एक दिन दो दिन बाद एक मुर्दा लाश एक जो तो असी देख रहे है खुबसूरत इंसान चल दी फिर दी चमतकार जी वहीं रोबोट विच असी बैटरी पाईए ते ओ रोबोट चल दीए बैटरी तो विना ओ रोबोट ओ थे खड़ी रहेगी कुछ काम नहीं करेगी ऐसी तरह इस सरीर रुपी रोबोट विच ए मनिक आत्मा बस दीए हीरा आत्मा बस दीए ताएं चल रही है ताएं एक सरीर खुबसूरत है ताएं साड़ी अक्थ, साड़ी जिंदगी है खेड़न वस्ते, रिष्टे ने ते बच्चे ने, फ्रेंज ने, रिष्टेदार ने पार्टियां, म्यूजिक असी इनना कुछ कर रहे है इस शरीर विच खेड़ खेड़ रहे हैं, मजा लह रहे हैं एस सारा कुछ ताँ हो रहे है कि मैं आत्मा इस शरीर दे विच जा मैं आत्मा इस शरीर तो निकल जा फिर इस शरीर दे नाल सारे संबंद कोई भी हो, मा, बाप, बाही बेहन, बच्चे, पोते, पोती, दोत्रा, फ्रेंज, ए रोनक, ए सारा कुछ खतम हो जंदी है, क्योंकि आत्मा नो शरीर दी लोड है की खेड़ खेड़न वस्ते, शरीर तो बिना आत्मा खेड नहीं खेल रहे हैं, शरीर तो बिना आत्मा कुछ परमदाम निवासी है, उस शरीर तो बिना आत्मा परमदाम निवासी है, वह इस शरीर वे आन तो पहला, एक वर ही असी करमखन वेच आ जाए, इस माधी गरभ वेच पैदा हो जाए, उस तो बाद असी एक शरीर नो छड़के फिर माधी गरभ वेच चले जाओंगे, फिर नवें सिरो रिष्टे पावांगे, नवें सिरो फिर पढ़ाई करनी पैगी, नवें सिरो फिर अपने आपनो आत्मा समझनी पैगी, नवें सिरो फिर इसारा खोज करनी पैगी, इस वस्ते जिंदगी बहुत कीमती है, ते जिंदगी नो प्यार दिना पकड़ के रखियो, ते जिन्दगी है आत्मा दे कारण इसनों समझने इसनों फील करने एमें नहीं बोले मैं आत्मा बल्की फील नाल मैसूस दे नाल जे गुर दी एक गाल वी असी पढ़ लिये कि मैं ओमा आत्मा दे ओ एक है उंकार है आसी राल के एक ओंकार है इस एक ओंका दी एक गल या मुल मंदर दी कोई भी एक गल वसी समझ लई है गुरा एक दे भुजाए सबना जी यांकाओ एकदा गाथा सो मैं विसर जाए फिर असी विसरंगे ने फिर आसी इस जिंदगी नो सफल पावांगे इस छेवी पॉली नो कम्प्लीट कर बेठे हैं सी आप जीदा शुक्रिया थेंक यू वेरी मुच सत्नाम वाहिगरुजी का खालसा वाहिगरुजी की फते ओम शंत